नमस्कार, DD SMACHAR की टीम आज ग्राम पंचायत मालपुरा पहुंची है। आज हमारे साथ सरपंच रणछा राम जी चौधरी हैं, जो ये पूर्व में टीचर रह चुके हैं और रिटायरमेंट हुए हैं। इनसे जानना चाहते हैं इनका चार साल का कार्यकाल कैसे गुजरा, जो जनता से वादे किए वो पूर्ण हुए या नहीं हुए। सबसे पहले सरपंच साहब, हमारी खास मुलाकात में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
सरपंच साहब, चार साल का कार्यकाल, जो जनता से वादे किए थे नरेगा के तहत आपने क्या क्या करवाए?
जनता से जो वादे किए थे वो हमने पूरे कर दिए।
पूरे कर दिए। बात करते हैं विकास की, नरेगा के तहत क्या?
हाँ, नरेगा के तहत हमने बयालीस किलोमीटर सड़कें बना दी, ग्रेवल सड़कें, और डेढ़ सौ नरेगा के तहत टाँके बना दिए पानी के लिए, और सामान्य काम में लगभग सौ टाँके बना दिए, और विद्यालयों के लिए एक करोड़ का काम सभी विद्यालयों में मैंने करा दिया।
सरपंच साहब,
जिसमें जिसमें मंच है, चार दीवारी है, चार दीवारी की ऊंचाई बढ़ाना है, भवन है, ये।
सरपंच साहब कहते हैं शिक्षा का दान सबसे बड़ा दान माना जाता है और ग्रंथों में भी लिखा हुआ है। आप एक टीचर भी रह चुके हैं, विद्यालय के लिए आपने इतना बढ़िया काम किया और यहाँ की जनता की बात करते हैं, उनको उनके परिवार वालों को कैसे उनको मोटिवेट किया आपने कि बच्चों को स्कूल में भेजो, या इसके बारे में कोई अभियान चलाया आपने?
हमने तो जहाँ मैं जाता पंचायत में वहाँ सब जगह यही कहता, बच्चों को और बच्चियों को स्कूल भेजो ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा।
ज्यादा से ज्यादा, सरपंच साहब, प्रधानमंत्री आवास योजना, इसका लाभ कोई गरीब परिवारों को दिया गया?
सबको दिया गया।
करीबन
इसमें करीब तीन सौ इकहत्तर दो हज़ार ग्यारह की सर्वे में प्रधानमंत्री आवास आए हुए थे, जिसमें लगभग सौ से ऊपर पूरे हो गए। तो उसमें एस सी एस टी के सबसे ज़्यादा हुए।
S C S T
हाँ, बाकी के अल्पसंख्यक और मुसलमान भाई अल्पसंख्यक और सामान्य, ये चार लिस्टें थी, उसमें बराबर काम हो रहा है।
भाई बराबर काम हो रहा।
हाँ,
सरपंच साहब, पंडित दीनदयाल उपाध्याय बिजली वाली योजना, इसका कोई लाभ ग्राम पंचायत को मिला?
अभी तक तो नहीं मिला है। अब मतलब मालपुरा के अंदर वो बिजली के खंभे
लगाए गए शुरू।
लगाने शुरू कर दिए, पंचायत में शुरू काम हो गया है, हो जाएगा दो महीने से हो जाएगा।
अच्छा, हो जाएगा।
हाँ।
सरपंच साहब, भारत स्वच्छ मिशन, ग्राम पंचायत राजस्थान पूरा ओडीएफ है, धरातल की बात करते हैं तो इसका स्तर आपकी ग्राम पंचायत में कैसे देखने को मिला?
हाँ जी। इसमें हमारे जो 2011 में सर्वे में जितने भी आए हुए थे वो शौचालय, वो हम सब ने सबको पूरा करवा दिया, और बाकी के लोग भी करवा रहे हैं, शौचालय बना रहे हैं, परंतु अब भी 25-30 परसेंट ऐसी जनसंख्या है जहाँ पर ये शौचालय मतलब कम बने हुए हैं और उपयोग कम कर रहे हैं, क्योंकि पानी की कमी है, पानी की कमी है इसलिए उपयोग कम ले रहे हैं।
उपयोग पानी की। सरपंच साहब, आपके कार्यकाल को एक साल का टाइम कम ही बचा है, हम यही मान लें, आपके क्या सपने हैं कि मैं मेरे कार्यकाल तक ये विकास कार्य करवा सकूं?
अब तो पांच सड़कें हैं बाकी, ग्रेवल सड़कें, वो पूरी करवानी है, सैंक्शन होनी है छठे महीने में होगी, और सात टाँके हैं नरेगा के वो, और पंद्रह बीस टाँके सामान्य हैं वो करवाने हैं।
वो करवाने।
हाँ जी।
सरपंच साहब, एक मेरा व्यक्तिगत सवाल है आपसे, आज सरकार सरपंचों को मानदेय पैंतीस सौ से चार हजार रुपये करीबन दे रहे, क्या इससे सरपंच संतुष्ट हैं?
हाँ जी, पहले तो पैंतीस सौ रुपये दिए जाते थे, अब चार हजार किए हैं, पाँच सौ रुपये बढ़ाए हैं सिर्फ, तो इससे तो संतुष्ट क्या हो, इससे खर्चा तो दो बार पंचायत समिति जाकर आवे तो पूरा हो जाता है खर्चा।
सरपंच साहब कम पड़ते।
कम पड़ते हैं, कम है, कम है, मानदेय कम है,
सरपंच साहब आपके अनुसार मानदेय कम। सरपंच साहब आपके अनुसार आप जनता के बीच में जाते हैं, जिले में भी जाते हैं, पंचायत समिति में जाते हैं, सरपंच का मानदेय कितना होना चाहिए कम से कम?
कम से कम दस हजार रुपये होने चाहिए।
दस हजार होना चाहिए।
हाँ।
सरपंच साहब, एक मुहिम और भी चल रही है जो कि राजस्थान के जितने भी युवा हैं वो नशे से ग्रस्त हो रहे हैं, इनके रोकने के क्या उपाय हो सकते हैं आपकी नजर में?
भाई रोकने के तो हम जहाँ जाते हैं वहाँ कहते हैं कि भाई नशा मत करो, नशा मुक्त हो जाओ, नशा नहीं करना है, उसमें फायदा नहीं है, शरीर का नुकसान होता है और परिवार में भी जन धन हानि होती है। हाँ, तो वो प्रसार करते हैं, कहते हैं लोगों को।
अच्छा, उसमें कुछ रोकथाम हुई है?
हाँ हाँ, रोकथाम हुई है।
सरपंच, नशे से बढ़कर एक चीज और है, भ्रष्टाचार। वो देश को खोखला करता जा रहा है। मोदी जी जब प्रधानमंत्री बने थे उन्होंने कहा हमारी सरकार बनी है तो भ्रष्टाचार कम हुआ है, क्या ये धरातल में कम देखने को मिला?
सब ये मोदी जी तो कह तो रहे हैं कि भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए, कम होना चाहिए, ये कम तो हो रहा है, परंतु इतना नहीं है कि बिल्कुल सफाया हो जाए भ्रष्टाचार का, ऐसा तो नहीं हुआ है, जरूर कम तो हुआ है।
कम हो रहा है, कम हुआ है।
हाँ,
सरपंच साहब, उनतीस अप्रैल को मतदाता दिवस है, मतदान दिवस है, आप जनता से और ग्राम देशवासियों से क्या अपील करना चाहेंगे?
तो हम तो यही अपील करेंगे कि भाई चुनाव में मतदान मत जिसके पक्ष में दो, वो ऐसे होने चाहिए जो देश का विकास करे, अपने राजस्थान का विकास करे और अपने गांवों का विकास कर सके, किसानों का, गरीबों का, ऐसी सरकार होनी चाहिए।
धन्यवाद सरपंच साहब हमारे चैनल में बात करने के लिए। आज ग्राम पंचायत के सरपंच ने बताया कि ग्राम पंचायत का चौमुखी विकास करवाना ही मेरा सपना है। देखते रहें DD SMACHAR. मैं शंकर बंसारी, मेरे शोगी अजय शर्मा।